दूसरे दिन डाकू सोचता है कि क्यों ना योगी महाराज से फिर से मिलने जाऊं। योगी जी और भी योग के बारे में बताएंगे। फिर डाकू योगी जी से मिलने चल देता है और योगी जी के पास पहुंचता है। योगी जी कहते हैं, आओ मैं आज तुमको प्राणायाम के बारे में बताऊंगा। अष्टांग योग का चौथा पार्ट है प्राणायाम। प्राणायाम शब्द संस्कृत व्याकरण के दो शब्दों से मिलकर बना है, प्राण और आयाम। प्राण का अर्थ होता है जीवन शक्ति, जो हमारे शरीर को जीवित रखती है, जिसके द्वारा हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। जब हम प्राण यानी कि वायु को लेते हैं और बाहर निकालते हैं, तब हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। आयाम का अर्थ दिशा देना या बदलाव करना। जब हम प्राणवायु को खींचते हैं तो हम उसकी दिशा पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं। हम अपनी इच्छा अनुसार उसका आयाम बदल लेते हैं। सामान्य सांस आने और जाने की गति तो निरंतर होती ही रहती है, लेकिन प्राणायाम में हम अपने श्वास प्रवास की गति अर्थात सांस लेने रोकने पर नियंत्रण स्थापित करते हैं, उसे प्राणायाम कहते हैं। प्राणायाम श्वास लेने की योग कला है। जिस प्रकार शरीर को स्वच्छ एवं शुद्ध करने के लिए स्नान करना आवश्यक है, उसी तरह से मस्तिष्क को तरोताज़ा एवं शुद्ध करने के लिए प्राणायाम आवश्यक है। आओ मैं तुमको तीन मुख्य प्राणायाम बताता हूँ। पहला है अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम प्राणायाम को नाड़ी शोधन प्राणायाम के नाम से भी जाना जाता है। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने की प्रक्रिया। नाड़ी शोधन प्राणायाम करने के लिए सबसे पहले आप सुखासन में बैठ जाएं, जो कि एक ध्यानात्मक आसन है। नाड़ी शोधन प्राणायाम सुख, सुखासन, स्वस्तिक आसन, पद्मासन में भी किया जा सकता है। जो लोग ज़मीन पर नहीं बैठ सकते वह कुर्सी पर भी बैठकर प्राणायाम कर सकते हैं। सुखासन में बैठते समय अपनी कमर बिल्कुल सीधी रखें, दोनों हथेलियां घुटनों पर और आंखें बंद कर लें। अब कुछ गहरी सांसें लेकर शरीर को आराम की स्थिति में लाएं। नाड़ी शोधन अभ्यास शुरू करने से पहले बाईं हथेली के अंगूठे और तर्जनी उंगली को मिलाएं और एक गोले का आकार दें। अब दाईं हथेली की मध्यमा, तर्जनी उंगली और अंगूठे को मोड़कर अनामिका और कनिष्ठा उंगली को खुली रखें। अब अपने दाएं हथेली के अंगूठे से दाईं नाक बंद कर लें और बाईं नाक से सांस भीतर लें। फिर बाईं नाक अनामिका और कनिष्ठा उंगली से बंद कर लें और दाईं नाक को खोलकर सांस बाहर छोड़ दें। अब अपनी दाईं नाक से सांस अंदर लें और दाहिने हाथ के अंगूठे से दाईं नाक को बंद कर लें। अब बाईं नाक को खोलकर धीरे धीरे सांस बाहर छोड़ दें। ऐसे पांच बार अनुलोम विलोम करें। ध्यान रहे, जितना समय हम सांस भीतर लेने में लगाते हैं उससे दुगना समय हमको सांस छोड़ने में लगना चाहिए। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने के लाभ।
अनुलोम विलोम प्राणायाम शरीर की सभी नाड़ियों का शुद्धिकरण करता है। इससे हृदय के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। प्राणायाम का अभ्यास करने से फेफड़े मजबूत हो जाते हैं, मन में निश्चलता लाता है और शांति प्रदान करता है। साथ ही एकाग्रता बढ़ाने में भी सहायक है। मन की चंचलता दूर करता है। प्राणायाम करने से सांसों पर नियंत्रण भी हो जाता है। क्या मैं भी सांस लेने की कला सीख जाऊंगा कि किस प्रकार से सांस लेनी चाहिए और किस प्रकार से सांस छोड़नी चाहिए? हाँ बिल्कुल, तुम भी सांस लेने की कला सीख जाओगे, लेकिन इसके लिए तुमको प्रतिदिन प्राणायाम करना होगा। जाओ, अब कल आना, मैं तुमको कुछ और मुख्य प्राणायाम के बारे में बताऊंगा।